लगभग वर्ष 1908 से ही कनाडा सरकार ने भारतीयों के कनाडा में प्रवेश पर प्रतिबंध लगाना शुरू कर दिया था। बाद के दिनों में एक ऐसा अप्रवासी कानून बनाया गया जिसके तहत केवल वही भारतीय कनाडा जा सकता था जो भारत से सीधे कनाडा आया हो। यह बहुत ही सख्त कानून था, क्योंकि उन दिनों ऐसी कोई नौ परिवहन व्यवस्था नहीं थी जो इस तरह के जलमार्ग से किसी को कनाडा पहुंचाती। नवंबर 1913 में कनाडा की सुप्रीम कोर्ट ने ऐसे 35 भारतीयों को कनाडा में प्रवेश की इजाज़त दी जो लगातार यात्रा करके नहीं आए थे। अदालत के इसी फैसले से उत्साहित होकर एक भारतीय नागरिक गुरदीत सिंह ने जहाज लेकर वैंकूवर जाने का निर्णय लिया। जहाज को हांगकांग से मार्च 1914 में निकलना था, किंतु बाबा गुरदीत को अवैध यात्रा हेतु टिकट बेचने के कारण जेल हो गई। जेल से छूटने पर हांगकांग के गवर्नर की अनुमति मिलने पर 4 अप्रैल को 165 यात्रियों के साथ गुरदीत जापानी जहाज कामागाटामारू लेकर वैंकूवर के लिए रवाना हुए। रास्ते में शंघाई में कई और यात्री मिले। 14 अप्रैल को जहाज याकोहामा जापान पहुंचा। याकोहामा में गदर क्रांतिकारी इन यात्रियों से मिले, भाषण दिए और पर्चे बांटे। पंजाब प्रेस ने चेतावनी दी कि यदि इन भारतीयों को कनाडा में प्रवेश की अनुमति नहीं मिली तो इसके गंभीर परिणाम होंगे। जहाज के एक यात्री ने ब्रिटिश ऑफिसर से कहा था, यह जहाज पूरे भारत का प्रतिनिधित्व करता है। यह भारत के मान का प्रश्न है और अगर इसे प्रतिबंधित किया जाएगा तो सेना में विद्रोह छिड़ जाएगा। वहीं दूसरी ओर वैंकूवर के कुछ अखबारों ने इसे कनाडा का अतिक्रमण बताया। इसी बीच कनाडा सरकार ने अप्रवासी कानून की उन खामियों को दूर कर लिया जिसके चलते अदालत ने 35 भारतीयों को कनाडा में प्रवेश की अनुमति दी थी। इस तरह संघर्ष की रूपरेखा तैयार हो चुकी थी। जहाज जब 23 मई को वैंकूवर पहुंचा तो उसे बंदरगाह से दूर ही रोक दिया गया और पुलिस ने घेराबंदी कर ली। यात्रियों के अधिकारों के लिए लड़ने के उद्देश्य से sohan lal pathak, हुसैन रहीम व बलवंत सिंह के नेतृत्व में शोर कमेटी का गठन किया गया। भारत में अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ बगावत की चेतावनी दी गई और भारतीयों से विद्रोह के लिए तैयार होने को कहा गया।
लेकिन इस सबका कनाडा की सरकार पर कोई असर न हुआ। यात्रियों पर यह भी आरोप लगाया गया कि इस जहाज पर कई ऐसे यात्री हैं जिनका संबंध ghadar party जैसे क्रांतिकारी संगठनों से है तथा ये देश की शांति के लिए खतरा हैं। आखिर में केवल लगभग 24 लोगों को कनाडा में उतरने की सहमति मिली। बाकी 352 यात्रियों को जहाज सहित कनाडा की जल सीमा से बाहर कर दिया गया। 23 जुलाई को अंतिम रूप से जहाज को एशिया की तरफ मोड़ने के लिए बाध्य किया गया। जब तक पुनः जहाज याकोहामा जापान पहुंचता, प्रथम विश्व युद्ध छिड़ गया। अंग्रेजी हुकूमत ने आदेश दिया कि जहाज को सीधे कलकत्ता लाया जाए और किसी भी यात्री को कहीं भी नहीं उतरने दिया जाए, वहां भी नहीं जहां से लोग चढ़े थे। यह जहाज जिस जिस बंदरगाह से होकर गुजरता, अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ भारतीय जनता के मन में नफरत की आग सुलगती। कामागाटा मारू जब 27 सितंबर को कलकत्ता पहुंचा तो उसे ब्रिटिश गन बोट्स द्वारा रोक लिया गया और शिप को बजबज में डॉक किया गया। पुलिस गुरदीत बाबा सहित कई अन्य लोगों को गिरफ्तार करने के लिए आई। पहले से ही हताश व परेशान यात्रियों ने जब पुलिस को देखा तो उन्हें अपने क्रोध पर काबू न रहा और पुलिस से इनका जमकर संघर्ष हुआ। इस संघर्ष में लगभग 18 यात्री मारे गए, 202 जेल भेज दिए गए और कुछ भाग निकलने में कामयाब रहे। गुरदीत सिंह भी वहां से भाग निकले और 1922 तक छिपे रहे। बाद में महात्मा गांधी से प्रभावित होकर उनके अनुरोध पर स्वयं को अंग्रेजों के हवाले कर दिया। उन्हें लगभग 5 साल की कैद हुई। आज़ादी के लिए अंग्रेजों के खिलाफ हुए गदर आंदोलन को प्रभावित करने वाले कारणों में लाला हरदयाल की गिरफ्तारी, प्रथम विश्व युद्ध का आरंभ सहित यह कामागाटा मारू प्रकरण भी जिम्मेदार था, जिसने आंदोलन को और अधिक उग्र बनाया। वर्ष 1952 में भारत सरकार ने कामागाटा मारू के शहीदों की याद में बजबज में एक मेमोरियल बनवाया। 2014 में कामागाटा मारू प्रकरण के 100 वर्ष पूरे होने पर भारत सरकार ने 5 व 100 रुपये के सिक्के जारी किए। 2014 में ही कनाडा सरकार ने भी इस संबंध में डाक टिकट जारी किए। कनाडा की संसद के हाउस ऑफ कॉमन्स ने इस संबंध में एक प्रस्ताव पारित किया, जिसमें उन्होंने सार्वजनिक रूप से कामागाटा मारू प्रकरण के लिए माफ़ी मांगी।
Today I rise in this House to offer an apology on behalf of the Government of Canada for our role in the Komagata Maru incident.